कसरावद थाना क्षेत्र के ग्राम कीरगांव और मुल्तान के बीच सोमवार को एक नवजात लावारिस हालत में मिली। मुल्तान की ओर जा रहे ग्राम खेड़ी के महेंद्र दरबार ने बच्ची को रोने की आवाज़ सुनकर उन्होंने आसपास देखा और सड़क के किनारे नवजात बच्ची मिली, जिसकी सूचना पहले तत्काल ग्रामीणों को देखकर बुलाया और इस दौरान एक महिला ने बच्ची को पानी पिलाया। सड़क के पत्थर चुभते देखकर लोग पलास के पत्ते तोड़कर लाए और उस पर बच्ची को लेटाया। सूचना मिलते ही खामखेड़ा चौकी प्रभारी अजय भाटी मौके पर पहुंचे और मुल्तान के प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में डॉक्टर मनोज भार्गव ने स्वास्थ्य परीक्षण कर बच्ची का जन्म अड़तालीस घंटे के दौरान होना बताया। प्राथमिक उपचार के बाद बच्ची को जिला अस्पताल भेजा गया। स्वास्थ्य विभाग के अनुसार बालिका का स्वास्थ्य ठीक है। चौकी प्रभारी भाटी ने बताया कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं से क्षेत्र में गर्भवती महिलाओं की जानकारी जुटाई जा रही है। नवजात के नाल पर कार्ड क्लिप नहीं लगा हुआ होने से घर पर ही जन्म होने की आशंका है। जानकारी के अनुसार जिला अस्पताल में इलाज के बाद इसे चाइल्ड हेल्थ लाइन के माध्यम से इंदौर के बाल आश्रय केंद्र में भेजने की प्रक्रिया होगी। कसरावद से अकील खान की रिपोर्ट। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।